बिहार में निकला एक ऐसा सांप जिसकी आंखें बिल्ली की तरह होती है। दिखने में इतना खतरनाक लगता है कि लोगों को इस सांप के देखते ही पसीने छूट जाते हैं। और जब इस सांप के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये कितना अनोखा और कितना दुर्लभ है तो आपके भी होश फाख्ता हो जाएंगे। क्या है इस पूरी सांप की कहानी, कहां पे निकला है सांप ये और क्या है इस सांप का नाम, सब कुछ आपको बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। बिहार का एकमात्र रिजर्व सेंटर जो है, जहां पे पशुओं के लिए एक रिजर्व जगह बनाया गया है, वो है Valmiki Tiger Reserve. और वहीं पे सांपों की भिन्न भिन्न प्रकार की प्रजातियां इन दिनों देखने को मिल रही है और उसी में देखा गया ये अनोखा सांप। ध्यान से इस सांप को देख लीजिए एक बार, इस सांप की आंखों को देख लीजिए और इस आंखों को देख के आपको लगेगा कि भाई इतनी बड़ी बड़ी आंखें किसी सांप की आज तक मैंने देखी ही नहीं है। आपको बता दूं कि सांप को दूर से देखिएगा तो आपको रैटल स्नैक, जो कि बहुत ज्यादा वेनमस होता है, बहुत ज्यादा जहरीला होता है, उसकी थोड़ी बहुत झलक दिखेगी, लेकिन ये रैटल स्नैक नहीं है। आपको इसे देखने के बाद कई बार ये भी लगेगा कि क्या ये सांप जो है वो Russell's wiper है, तो ये रसल्स वाइपर भी नहीं है, बल्कि इस सांप का नाम है कैट स्नैक। जी बिल्कुल, बड़ी बड़ी आंखों की वजह से, यानी जो इसकी आंखें हैं वो बहुत बड़ी होती है और बिल्कुल बिल्ली की तरह इसकी आंखें होती है, इसी वजह से इस सांप का नाम रखा गया है कैट स्नेक। ये सांपों की बड़ी दुर्लभ प्रजाति है और ये प्रजाति जो है वो Valmiki Tiger Reserve में देखने को मिली है। इसे देखने के बाद वैज्ञानिक जो है इसे संग्रहित करने और इसको बचाने में जुट गए हैं, क्योंकि बहुत रेयर है, बहुत अनोखा है और ये भारत में ही पूरे कम, बहुत कम देखने को मिलती है। जब बिहार में इस प्रजाति के मिलने की खबर मिली तो कई जगह से लोग इसको देखने के लिए आ रहे हैं, वैज्ञानिक इसके ऊपर शोध करने के लिए आ रहे हैं और पता करने के लिए आ रहे हैं कि भाई इस सांप की खास बात क्या है। वैसे इस सांप की कुछ और खास बात है जो मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि ये दिखने में बहुत खतरनाक है और एकदम जहरीला जैसा दिखता है, मतलब रटल स्नैक जैसा दिखता है, Russell's wiper जैसा दिखता है, वाइपर्स जैसा इसका ये सर भी आप देख रहे हैं त्रिकोण है। मतलब आमतौर पे वाइपर को बताया जाता है कि उसके सर त्रिकोण होते हैं, ठीक वैसे ही ये त्रिकोण सर में शेप में तो है, लेकिन उतना वेनमस यानी उतना जहरीला ये होता नहीं है। मतलब आमतौर पे जो वायरल, जो वाइपर स्नैक होते हैं उनमें जहर बहुत ज्यादा होता है और वो जहर इंसानों के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल होता है, लेकिन इसका जहर जो है इंसानों के लिए उतना हार्मफुल नहीं होता है। मतलब ये वेनमस तो है लेकिन बड़ा कम वेनमस है। अगर इंसान को बाइट कर ले तो इंसान की जान इससे नहीं जाने वाली। और आप समझ जाइए कि ये छोटे-छोटे चूहे हो गए, पक्षी हो गए, इस तरीके के, चाहे मेढक हो गया, इस तरीके के छोटे-छोटे जीवों का शिकार करता है और इसके जहर से उन जीवों को लकवा मार जाता है। बाकी इसके जहर का कोई असर इंसानों के ऊपर नहीं होता और इसी वजह से ये इंसानों के लिए तो उतना खतरनाक नहीं है, बल्कि अनोखा है, यूनिक है और पूरे भारत में ही ये बहुत कम देखने को मिलता है। इसी वजह से जब से ये Valmiki Tiger Reserve में देखा गया है, जितने भी वैज्ञानिक हैं इसे संग्रहित और संरक्षित कर रहे हैं, इसके बारे में और जानकारी जुटा रहे हैं और पूरे भारत में जो इतना रियर सांप है अगर बिहार में निकल रहा है तो बिल्कुल उसके बारे में आपको भी जानना चाहिए था कि आखिरकार ये कौन सा सांप है, इसका जहर कितना खतरनाक है और आखिरकार ये इंसानों के लिए कितना बड़ा खतरा बन सकता है। बाकी ये बहुत खतरनाक दिखता है, आंखें इसकी बिल्ली की तरह है, लेकिन आपको बता दूं कि कोई और सांप भी ऐसा दिखे तो बिल्कुल आप ये मत समझ जाइएगा कि अरे ये तो कैट स्नेक है, ये उतना जहरीला नहीं होता है। अगर सांप दिखे तो उससे दूरी ही बनाइएगा, क्योंकि इसी से मिलता जुलता Russell's wiper होता है, इसी से मिलता जुलता वाइपर के कई ऐसे सांप होते हैं जो इसी तरीके से दिखते हैं और इसी से मिलता जुलता रैटल स्नैक भी होता है जो दुनिया का सबसे खतरनाक और जहरीला सांप है। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके आप क्या सोचते हैं, इस सांप को लेके आपके मन में क्या विचार हैं, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।